अधिक सिदा सदा होना भी अच्छा नाई है सिदे वरिक्स पहले कार्थ लिये जाते हैं और टेड़ी मेटे बच जाते हैं हाकिगत ये है कि आज कर लोग आउकाच देखकर तालूक रखते हैं दर्द दो तरफी होते ही एक आपको तकलीफ देते है एक आपको बदल देते है जूत बोलकर अच्छा बनने से बाइतर है कि सच बोलकर बुरी बन जाओ दर्द हमेशा अपने ही देती है वरना गेर को क्या बता आपको दर्द किस बात से होता है बड़ी जीत हासिल करने के लिए बड़ी चीजों को दाउपर लगाना पड़ता है सच है सहाब जब लोग आपका मुकाबला नहीं कर पाते तो वो आपसे नफरत करने लग जाते है वो इंसान आपकी एहमियत कभी ने समझ पाएगा जिनके लिए आप हमेशा हाजी रहोगे कटी हुई टहनिया भी कहाँ पर चाओ देती है हस से ज़दा उमीदी हमेशा कहाँ भी देती है उनके दिल में बहुत कुछ होता है जनकी जहब में कुछ नहीं होता गोंगा वो नहीं जो बोल नहीं पाता गोंगा वो है जो सच पता होने पर भी चुप रहता है संसार में हार एक चीज ठोकर लगने के बाद तूट जाती है लेकिन एक सभलताई है जो ठोकर लगने के बाद ही मलती है अपनी समस्याओं से खुद ही लड़ना होगा क्योंकि लोग ज्यान तो देंगे साथ नहीं नियत और सोच अच्छी होनी चाहिए की बाते तो कोई भी अच्छी कर सकता है आपने समय का सई उपयोग करोगी तो आपको पतावे नहीं चलेगा आप कब काम्याब हो गए खोश रहना है तो चूप रहना सीखो क्योंकि खुशियों को सोर पसंद नहीं जुकने से यदि रिष्टा गहरा हो तो जुक चाओ लेकिन अगर हर बार आपको ही जुकना पड़े तो फिर रुक चाओ समझदार इंसान से की गई कुछ मिनट की बात हजारों कितबे पढ़ने से बहितर होती है सवभाव अच्छा होना चाहिए सुरत का क्या है सहब वक्त के साथ बदली जादी है सामय से ज़्यादा स्रिप्वोनी रिष्टों की कदर करो जनोंने समय पर आपका साथ दिया है किसी का सरण सवभाव उसकी कमजोरी नहीं होती बलकि उसकी संसकार होती है कभी-कभी किसी की जनून को देखकर अपने आप में भी जनून आ जाता है आज़ाद रहिए विचारों से लेकिन बंदी रहिए अपने संसकारों से लूट लेते हैं अपने ही वरना गेर को क्या पता इस दिल की दिवार कहां से कमजूर है कुछ भी सुरू करने के लिए हमारा महान होना आवर्शक नहीं है लेकिन महान होने के लिए हमें कुछ सुप आरम करना अत्यान आवर्शक है